नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी से मिले बाबूलाल मरांडी, बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष की नई जवाबदेही के लिए जताया आभार। भाजपा के नए प्रदेश अध्यक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने सोमवार को नई दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। श्री मरांडी ने प्रधानमंत्री से मिलकर नई जवाबदेही दिए जाने के लिए आभार जताया। इसके साथ प्रदेश में सरकार के कामकाज और लोकसभा चुनाव की तैयारी को लेकर चर्चा की। आपको बता दें कि बीजेपी के नए प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद श्री मरांडी की पीएम मोदी से पहली मुलाकात है। श्री मरांडी गृह मंत्री अमित शाह, राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा सहित दूसरे आला नेताओं से भी मुलाकात करेंगे। बता दें, Jharkhand बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बताया कि राज्य सरकार भ्रष्टाचार में लिप्त है। सरकार की जन विरोधी नीति और भ्रष्टाचार के खिलाफ पार्टी लगातार संघर्ष कर रही है। राज्य में चौपट विधि व्यवस्था के खिलाफ पार्टी लगातार आंदोलनरत है। श्री मरांडी ने उन्हें बताया है कि पार्टी को संगठनिक रूप से मजबूत करने और केंद्र सरकार की नीतियों को लेकर कार्यकर्ता पूरी ताकत से जुटे हुए हैं। Jharkhand के सभी 24 जिलों में शुरू होगा खेलो इंडिया सेंटर। 24 जिलों में केंद्र के लिए 24 प्रशिक्षक रखे जाएंगे। इसके लिए खेल विभाग की ओर से प्रशिक्षकों की तलाश शुरू कर दी गई है। 17 जुलाई तक कोच के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इन केंद्र में कोच के रूप में पूर्व के राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पदक विजेता खिलाड़ियों को अवसर मिलेगा। आवेदन के लिए अधिकतम 40 वर्ष उम्र निर्धारित है। वहीं 20 जुलाई तक सभी केंद्रों के लिए खिलाड़ियों का टैलेंट हंट कर लिया जाना है। बता दें, राज्य में खेलों के विकास के लिए बड़ी पहल हो रही है। केंद्र की ओर से Ranchi में तीन और राज्य सरकार की ओर से छह खेलों के लिए एक्सीलेंस सेंटर की शुरुआत हो रही है। वहीं अब राज्य के सभी 24 जिलों में एक खेलो इंडिया सेंटर की शुरुआत इसी सत्र से होने जा रही है। केंद्र सरकार की सफल योजना खेलो इंडिया के तहत प्रदेश के सभी जिलों में छह खेलों के केंद्र शुरू होंगे। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा, छोटी वजहों से बिल पास न होना चिंताजनक। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि छोटी छोटी वजहों से अगर विधेयक पास नहीं हो पाता है तो यह चिंताजनक है। मुख्यमंत्री ने सोमवार को विधानसभा सभागार में विधि निर्माण की प्रक्रिया व कार्यपालिका का दायित्व विषय पर आयोजित तीन दिनों की प्रशिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ करते हुए ये बातें कही है। सीएम ने नए कानून बनाने, इसमें संशोधन, विधेयकों के प्रश्नों का उत्तर देने वाले विभागों के साथ ही राजभवन सचिवालय के पदाधिकारियों को इन पहलुओं पर मंथन करने पर जोर दिया। सीएम ने कहा है कि देश का संविधान ऐसा मिश्रण है जहां संसदीय प्रणाली चलाने के लिए विधायिका, कार्यपालिका व न्यायपालिका को अलग अलग अधिकार है। विधायिका लोगों के कल्याणार्थ विधेयक पारित करने, संशोधन प्रस्ताव लाने, नीति निर्धारण सहित कई कार्य करती है।
परीक्षा में कम अंक लाने वालों को भी मौका दे शिक्षण संस्थान। कम अंक लाने वाले बच्चों की प्रतिभा को शिक्षण संस्थान कमतर न आके नामांकन में सिर्फ अंक ही आधार न हो, इससे कम अंक लाने वाले प्रतिभावान बच्चे छूट जाते हैं। स्कूलों में ऐसा मैकेनिज्म तैयार किया जाना चाहिए जिसमें कम अंक लाने वाले प्रतिभावान बच्चों की पहचान की जाए और उन्हें अवसर दिया जाए। उक्त बातें राज्य के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने सोमवार को private school and children welfare association की ओर से खेलगांव स्थित हरिवंश टाना भगत इंडोर स्टेडियम में आयोजित छात्र सम्मान समारोह में कही है। वित्त मंत्री ने कहा है कि अधिकतर शिक्षण संस्थानों में अभी भी अधिकतम अंक वालों का ही एडमिशन लिया जाता है। पहली सोमवारी को बाबा धाम में डेढ़ लाख कांवरियों ने किया जलार्पण। श्रावणी मेला का पहला सोमवार कांवरियों से पट गया। गेरुआ रंग से मेले का रंग चढ़ने लगा। सुबह चार बजे से देर शाम लगभग 18 घंटे तक जलार्पण हुआ। गर्भगृह के सामने लगा अर्घा और बाह्य अर्घा से तकरीबन डेढ़ लाख भक्तों ने जलार्पण किया है। इसमें पाँच हजार से दर्शनम से भी पूजा करने की सूचना मिली है। हालांकि इसकी अधिकृत सूचना प्रशासन ने नहीं दिया है। बता दें, रविवार देर रात से ही बोल बम की गूंज सुनाई देने लगी थी। रात के 12 बजे से शिवराम झा चौक पर बने शेड में कांवरिया एकत्रित होने लगे। संवैधानिक संस्थाओं को किसकी सरकार है, इसकी चिंता नहीं करनी चाहिए। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि Jharkhand को बने तेईस साल पूरा होने जा रहा है। नया राज्य होने की वजह से Jharkhand विधानसभा को विधायिका का बहुत लंबा अनुभव नहीं है। यह बेहद जरूरी है कि विधायिका और कार्यपालिका बेहतर समन्वय और तालमेल के साथ कार्य करे ताकि आम जनता को इसका लाभ मिल सके। उन्होंने कहा है कि जनप्रतिनिधि चुनाव जीतकर आते हैं और सरकार बनाते हैं, लेकिन कुछ व्यवस्थाएं अस्थायी तौर पर कार्य करती हैं। इन अस्थायी व्यवस्थाओं एवं संस्थाओं को इसकी चिंता नहीं करनी चाहिए कि राज्य में सरकार है। मुख्यमंत्री ने कहा कि व्यवस्थाएं बेहतर तरीके से चलती रहे, इसके लिए चिंतन करने की आवश्यकता है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन सोमवार को Jharkhand विधानसभा सभागार में विधि निर्माण की प्रक्रिया एवं कार्यपालिका का दायित्व विषय पर आयोजित त्रिदिवसीय प्रशिक्षण सेमिनार के दौरान प्रशासनिक अधिकारियों और उपस्थित लोगों को संबोधित कर रहे थे। राजीव गांधी की प्रतिमा स्थापित करना चाहते हैं भाजपा विधायक भानु प्रताप। भाजपा का कोई भी नेता कांग्रेस और नेहरू परिवार की वंशवादी राजनीति को कोसने का एक भी मौका हाथ से न जाने देता। हालांकि Jharkhand के भवनाथपुर से पार्टी के विधायक भानु प्रताप शाही पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की प्रतिमा लगाना चाहते हैं। उन्होंने राजीव गांधी उद्यान धुरवा में पूर्व प्रधानमंत्री की प्रतिमा स्थापित करने की घोषणा की है। दरअसल इसके पीछे उनके पिता और पूर्व मंत्री हेमेंद्र प्रताप देहाती की इच्छा है। कुछ महीने पहले ही उनका निधन हुआ है। अपने दिवंगत पिता की इसी इच्छा को पूरा करने का बीड़ा उठाकर विधायक ने उठाया है।
बता दें, विधायक भानु प्रताप शाही के मुताबिक प्रतिमा लगाने में कोई हर्ज नहीं है। इसे लेकर कांग्रेस के कई वरीय नेताओं से उनकी बातचीत भी हो चुकी है। उन्होंने प्रतिमा का निर्माण भी करा लिया है। वे अपने दिवंगत पिता की इच्छा पूरा करना चाहते हैं। इंटरनेट बंद करने पर हाई कोर्ट ने सरकार से मांगा जवाब। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा और जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ में इंटरनेट सेवा बंद करने के आदेश को पूर्व में प्रकाशित नहीं करने को लेकर दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। जनहित याचिका पर हुई इस सुनवाई में कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है। कोर्ट ने सरकार से पूछा है कि इंटरनेट सेवा बंद करने का आदेश पूर्व में प्रकाशित क्यों नहीं किया जाता है। इस मामले पर अगली सुनवाई के लिए 11 सितंबर की तिथि निर्धारित की गई। इस संबंध में सॉफ्टवेयर फ्रीडम लॉ सेंटर की ओर से जनहित याचिका दाखिल की गई है। प्रार्थी की ओर से कोर्ट में बताया गया है कि Ranchi सहित राज्य के कई जिलों में हिंसा की आशंका को लेकर इंटरनेट सेवा अचानक बंद कर दी जाती है। Jharkhand को मिलेगी एक और वंदे भारत एक्सप्रेस। Jharkhand के लोगों को एक और वंदे भारत एक्सप्रेस की सौगात मिलने वाली है। Ranchi और हावड़ा के बीच चलने वाली गाड़ी के 15 अगस्त से पहले शुरू होने की संभावना है। बता दें, पटना Ranchi वंदे भारत एक्सप्रेस के बाद एक और वंदे भारत की सौगात Jharkhand को मिलने जा रही है। Ranchi और हावड़ा के बीच चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस जल्द ही दोनों राज्यों के बीच के सफ़र को आसान बनाएगी। रेलवे ने इसके लिए रूट निर्धारण कर लिया है। Ranchi से वंदे भारत मोरी बोकारो धनबाद होते हुए हावड़ा तक जाएगी। इसी तरह हावड़ा से भी यह ट्रेन इसी रूट से वापस आएगी। जल्द ही पुलिस की गिरफ्त में होगा अमन साव का गिरोह। कोयला कारोबारियों, ठेकेदारों और कंस्ट्रक्शन कंपनी के संचालकों से रंगदारी की मांग करने वाले अमन साव उर्फ अमन साहू के गुर्गे जल्द ही पुलिस की गिरफ्त में होंगे। कारोबारियों को धमकी देने के मामले में Jharkhand एटीएस ने अमन साहू गिरोह के अपराधियों की तलाश तेज कर दी है। Jharkhand एटीएस ने इसके लिए संबंधित जिलों के पुलिस की भी मदद ली है। एटीएस के निशाने पर अमन साव का खास गुर्गा मयंक सिंह है, जिसने कोयला कारोबारियों से लेवी मांगकर उन्हें दहशत में डाल दिया जाता है। धन्यवाद।